हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप शर्मा आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Technology up। तो फ्रेंड्स, अभी भी जो है कुछ ऐसे भाई हैं जिनको अभी भी paytm app use करना नहीं आता कि paytm app कैसे यूज करते हैं। तो आज की ये जो वीडियो है उनके लिए है जिनको paytm app use करना नहीं आता, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट A to Z पूरी जानकारी शेयर करने वाला हूं कि किस तरह से जो है आप अपने मोबाइल में paytm app install कर सकते हैं, उसके बाद किस तरह से अकाउंट क्रिएट करना है और किस तरह से उसके बाद आपको अपनी KYC link करनी है, यानी कि A to Z पूरी जानकारी शेयर करने वाला हूं। अगर आपको भी paytm app use करनी नहीं आती और आपने ये वीडियो पूरी देख ली तो आप भी जो है paytm app use करना जान सकते हैं। और अगर आपने paytm app install कर रखी है और KYC link नहीं है तो ये वीडियो देखने के बाद आप भी जो है अपनी KYC link कर सकते हैं। तो बस इसके लिए आपको क्या करना है, ये वीडियो पूरी देखनी है। तो चलिए अब बिना किसी देरी के मैं आपको लेके चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर, आपको स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाता हूं।
तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में जो है प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ये देखिए इस तरह का प्ले स्टोर मिलेगा, उसको ओपन कर लेना है। जब प्ले स्टोर ओपन हो जाए तो यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है पेटीएम, और जैसे ही पेटीएम सर्च करेंगे पेटीएम आ जाएगा। इस तरह से इस पर प्रेस कर लेना है और यहाँ पे देखिए पेटीएम, यहाँ पे जाके इस पेटीएम की ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। और जैसे ही paytm app इंस्टॉल हो जाएगी, यहाँ पे देखिए ओपन का ऑप्शन आ जाएगा। अदरवाइज आपके मोबाइल में भी जो है ये इंस्टॉल हो जाती है, इसका आइकन कुछ इस तरह से आ जाता है, यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे पेटीएम ये ऐप आ जाएगी तो इसको आपको ओपन कर लेना है। और जैसे पेटीएम की ऐप आप ओपन करेंगे आपके सामने इस तरह से होम पेज आ जाएगा पेटीएम का। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा लॉग इन टू पेटीएम और यहाँ पर एक आइकन मिलेगा छोटा सा, इस पर आपको प्रेस करना है। जैसे ही प्रेस करेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा क्रिएट ए न्यू अकाउंट, इस पर आपको सिंपल प्रेस करना है। जैसे इस पर प्रेस करेंगे यहाँ आपसे आपका अपना मोबाइल नंबर डालने के लिए बोलेगा, तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर मेंशन कर देना है, डाल देना है। उसके बाद प्रोसेस्ड सिक्योरली पर प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है। अब यहाँ पे देखिए प्रोसेस्ड सिक्योरली का ऑप्शन है, इस पर मैं प्रेस कर देता हूँ। और जैसे इस पर प्रेस करेंगे ये पूछेगा Paytm need few mandatory permission, तो यहाँ पे ग्रांट परमिशन का एक ऑप्शन है, इस पर आपको प्रेस करके जो है परमिशन दे देनी है। तो यहाँ पे अलाउ कर देना है। उसके बाद दोबारा पूछेगा अलाउ करने के लिए, अलाउ कर देना है। उसके बाद आपके पास एक OTP आएगा और वो OTP automatic ले लेगा, अदरवाइज अगर नहीं लेता तो आपको मैनुअली डाल देना है। इस तरह से OTP आएगा। इसके बाद आपके सामने इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एक add a bank account for all your payments. अगर आप अपने पेटीएम अकाउंट के साथ बैंक अकाउंट अपना लिंक करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए प्रोसेस टू सेंड SMS, इस पर प्रेस कर देना है। अगर अपना बैंक अकाउंट लिंक नहीं करना चाहते तो सिंपल यहाँ पे देखिए स्किप का ऑप्शन है, यहाँ पर प्रेस कर देना है। अगर बैंक अकाउंट लिंक करना चाहते हैं तो जैसे ही आप प्रोसेस टू सेंड SMS पर प्रेस करेंगे तो जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक रहता है उस पर एक SMS आएगा, वो वेरीफाई करना है। उसके बाद ही जो है अपना बैंक अकाउंट लिंक कर सकते हैं।
तो अगर बैंक अकाउंट लिंक करना चाहते हैं तो प्रोसेस टू सेंड SMS पर प्रेस कर देना है, अगर नहीं करना चाहते तो स्किप पर कर देना है। तो अभी मैं जो है स्किप कर देता हूँ यहाँ पे, और जैसे स्किप करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका जो है अकाउंट जो है क्रिएट हो गया है। यहाँ पर आपका हाई और आपका जो मोबाइल नंबर है यहाँ पे दिखाई दे देगा। अब आपको क्या करना है, जो आपका मोबाइल नंबर दिख रहा है यहाँ पे हाई लिखा हुआ है, इसके आगे देखिए एक छोटा सा यूजर का आइकन है यहाँ पर, इस तरह से आपको यहाँ पर प्रेस करना है। और जैसे इस पर प्रेस करेंगे यहाँ पे इस तरह से यहाँ पर आपको आपके सामने आपका मोबाइल नंबर और प्रोफाइल एंड सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको प्रेस करना है। और यहाँ पे देखिए येलो जो है कलर का आ रहा है, आइकन आ रहा है, इस पर आपको प्रेस कर देना है। जैसे इस पर प्रेस करेंगे यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ रहा है KYC pending और आपका मोबाइल नंबर। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए your wallet is not active, active is less than 30 second, तो आपको अपना वॉलेट जो है एक्टिवेट करना है। तो यहाँ पे देखिए एक्टिव now का ऑप्शन है, इस पर आपको प्रेस कर देना है। जैसे इस पर प्रेस करेंगे यहाँ पे बोलेगा important as per RBI guidelines please provide any of the following document details to continue using Paytm wallet. तो इसमें आपको एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। अगर पासपोर्ट है तो आप पासपोर्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, वोटर आईडी सेलेक्ट करना चाहते हैं तो वोटर आईडी कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस करना चाहते हैं तो वो सेलेक्ट कर सकते हैं, नरेगा जॉब कार्ड है तो वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे पास अभी जो है वोटर आईडी कार्ड है तो मैं वोटर आईडी कार्ड सेलेक्ट कर देता हूं। तो यहाँ पे मैंने अपनी वोटर आईडी कार्ड डाल दिया और उस पर जो नाम था मेरा वोटर आईडी कार्ड पे वो नाम डाल दिया। अब मैं कर देता हूँ यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन पे सबमिट। और जैसे ही आप सबमिट करेंगे उसके बाद देखिए वोटर आईडी डिटेल सबमिटेड और यहाँ पे देखिए ग्रीन का ओके का आइकन आ गया है। और यहाँ पे your minimum KYC is complete and wallet is activated for 18 month, यानी कि जो है केवाईसी मैं आपको बता देता हूँ दो प्रकार की होती है, मिनिमम केवाईसी और जो है कंप्लीट केवाईसी। यहाँ पे अभी जो है आपकी मिनिमम केवाईसी कंप्लीट हुई है जो कि 18 महीने के लिए वैलिड है, यानी कि 1 साल 6 महीने के लिए वैलिड है। और यहाँ पे देखिए complete your KYC and get life time validity. तो यहाँ पे देखिए upgrade account and unlock benefit का एक ऑप्शन आ रहा है, इस पर प्रेस करना है। और जैसे इस पर प्रेस करेंगे यहाँ पे आ जाएगा your KYC status mini KYC और आपका जो पेटीएम वॉलेट है उसकी जो लिमिट है वो है 10,000 रुपए की। यहाँ पे करंट बेनिफिट आपको क्या क्या मिला है, पे एट एनी स्टोर, यानी कि बाहर जो भी कोई शॉप है वहां पर आप जो है पेटीएम वॉलेट से पे कर सकते हैं। पे ऑनलाइन और एनी ऐप वेबसाइट, आप जो है किसी वेबसाइट से कुछ खरीद रहे हैं तो आप जो है पेटीएम वॉलेट से पे कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए सेंड मनी टू फ्रेंड, आप किसी दोस्त को जो है पैसे नहीं भेज सकते। ट्रांसफर मनी टू बैंक, किसी बैंक में पैसे ट्रांसफर नहीं कर सकते। Maintain balance up to 1 lakh, यानी कि आप जो है 1 लाख रुपए तक जो है अपना बैलेंस जो है मेंटेन नहीं कर सकते और आप सेविंग अकाउंट भी ओपन नहीं कर सकते। ये सारी फैसिलिटी लेने के लिए आपको क्या करना है, unlock all benefit, complete your full KYC। आपको जो है अपनी पूरी फुल केवाईसी कंप्लीट करानी पड़ेगी, जिससे जो है आपको 1 लाख रुपए तक की जो है आपको लिमिट मिलेगी, बैलेंस जो है मेंटेन कर सकते हैं। आपकी जो पेटीएम वॉलेट है 1 लाख रुपए तक मेंटेन कर सकते हैं। और जो है आप पैसे बैंक में भी भेज सकते हैं, दोस्तों को भी पैसे भेज सकते हैं और जो है एक सेविंग अकाउंट भी ओपन करा सकते हैं, जिससे आपको पासबुक मिलेगी, चेकबुक मिलेगी और जो है आपकी जो KYC की जो वैलिडिटी रहेगी वो 10 साल हो जाएगी। और जैसे ही आप ये ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे unlock all benefit complete your full KYC, तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह से जो है एक नया पेज आ जाएगा। Choose a verification method for complete your full KYC, Aadhaar verification with OTP, जो है आपका जो आधार कार्ड है उसके साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर एक OTP आएगा, उसके द्वारा भी जो है KYC complete कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो free instant KYC with 1 year validity, but उसकी जो है वैलिडिटी 1 साल के लिए रहेगी। दूसरा यहाँ पे है Aadhaar verification at a nearby KYC point. आप जो है आपके आसपास जो भी KYC point है वहां पे विजिट करके वहां पर भी जो है अपनी कंप्लीट जो है फुल KYC complete करा सकते हैं। वो आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके आसपास KYC point कौन कौन से हैं, तो सिंपल आपको यहाँ पर प्रेस करना है और जो भी आपके नियर बाई KYC point रहेगा उसका जो है नाम और उसका जो है एड्रेस यहाँ पे दिखाई दे देगा। तो यहाँ से इस तरह से पता कर सकते हैं कि आसपास जो है आपके कौन कौन सा KYC point है और उसका क्या एड्रेस है, तो यहाँ से पता कर सकते हैं। और जब भी आप जो है near by KYC point visit करें तो आपको जो है आधार कार्ड और पैन कार्ड लेके जाना है, वो आपको वहां पर ओरिजिनल लेके जाना है। अगर आप चाहते हैं कि आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर OTP आए, उसके थ्रू आप KYC complete करें, तो आपको क्या करना है, इस पर जस्ट सिंपल प्रेस कर देना है। यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है और या फिर वर्चुअल ID जो रहती है वो डाल सकते हैं। उसके बाद आपके आधार कार्ड पे क्या नाम है वो यहाँ पे डालना है। उसके बाद I agree the terms and condition, ये जो छोटा सा बॉक्स है इस पर प्रेस करना है और यहाँ पे फिर प्रोसेस पर प्रेस कर देना है। तो चलिए ये डिटेल डाल के मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना आधार कार्ड नंबर डाल दिया और यहाँ पे अपना नाम डाल दिया और यहाँ पे I agree to the terms and condition में मैंने जो है प्रेस कर दिया, चेक कर दिया। अब प्रोसेस पे जैसे करते हैं, जो आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर एक OTP आएगा, वो यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए वेरीफाई का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करके वेरीफाई कर सकते हैं। तो OTP आ गया, वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पे OTP डाल दिया और जैसे OTP डालेंगे उसके बाद यहाँ पे देखिए वेरीफाई का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करेंगे तो आपकी जो है KYC complete हो जाएगी यहाँ पे। और जैसे ही आपकी KYC complete होगी, यहाँ पे देखिए पहले आपका जो है नंबर आता था मोबाइल नंबर, यहाँ पे हाई के बाद अब आपका नाम आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से जो है पेटीएम यूज करना है। यहाँ पे देखिए पे का ऑप्शन है, इस पर आप प्रेस करके जो है किसी को पेमेंट सेंड कर सकते हैं। जैसे पे पर करेंगे तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे देखिए परमिशन पूछेगा, तो यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर आप बारकोड के थ्रू भी जो है स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं या फिर मोबाइल नंबर डाल के भी जो है पेमेंट कर सकते हैं, पे कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि जो है अगर आप जो है अपने वॉलेट में पैसे ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन है ऐड मनी का, इस पर आप प्रेस करेंगे तो जो है आप अभी मेरे जो है पेटीएम वॉलेट जो है उसमें 0 है, तो आप यहाँ पे प्रेस करके और जो है कितनी अमाउंट आप ऐड करना चाहते हैं यहाँ पे वो अमाउंट डाल देना है। जैसे कि 100 रुपये डालना है, 100 रुपये मैं मेंशन कर देता हूँ। और यहाँ पे देखिए प्रोसेस टू ऐड मनी का ऑप्शन है, इस पर जैसे ही प्रेस करेंगे यहाँ आपसे पूछेगा कि डेबिट कार्ड से करना है या फिर क्रेडिट कार्ड से करना है या फिर यूपीआई से करना है। जो भी आप ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पे सेलेक्ट करके जो है अपनी जो है पेमेंट पैसे जो है ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर पासबुक का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप प्रेस करके चेक कर सकते हैं कि आपका जो है पेटीएम वॉलेट में कितने रुपए हैं, अपनी पासबुक चेक कर सकते हैं। यहाँ पे प्रेस करेंगे तो पूरी डिटेल्स यहाँ पे ट्रांजैक्शन जो भी आपने करी थी वो दिखा देगा। इसके अलावा आप जो है मोबाइल भी रिचार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए प्रीपेड पोस्टपेड का आइकन है, यहाँ पर इस पर प्रेस करके आपका मोबाइल प्रीपेड है या फिर पोस्टपेड है वो सेलेक्ट करके यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के वो भी रिचार्ज कर सकते हैं। डीटीएच का बिल भी भर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का भी, और भी काफी ऑप्शन है, वाटर का भी, और जो है लोन, इंश्योरेंस, डेटा कार्ड सबका बिल यहाँ से भर सकते हैं। और यहाँ पे आपको और भी काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे ट्रेन टिकट भी बुक कर सकते हैं, फ्लाइट टिकट, यहाँ पे देखिए फ्लाइट टिकट, ट्रेन टिकट भी बुक कर सकते हैं, और जो है आप कुछ परचेज भी कर सकते हैं यहाँ से। यहाँ पे देखिए शॉप का ऑप्शन है, इस शॉप के ऑप्शन पे जैसे प्रेस करेंगे ये पेटीएम मॉल में लेके जाएगा, पेटीएम मॉल इस तरह से आ जाएगा। यहाँ से जो है आप कुछ भी चीजें परचेज कर सकते हैं। अब जो है आपने पेटीएम अकाउंट क्रिएट कर लिया है, पेटीएम चलाना सीख लिया है, और अब आप जैसे जैसे इसको धीरे धीरे यूज करेंगे आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, इतना कुछ मुश्किल नहीं है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।
तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर करी, आपको पसंद आई होगी। अगर आपको जो है paytm app use करना नहीं आता था तो शायद अब आपको पता चल गया होगा कि किस तरह से जो है paytm app use कर सकते हैं। इसके बावजूद भी मन में कुछ डाउट्स रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। और इस तरह की टेक्निकल हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड video पाना चाहते हैं, मेरे को सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं प्रदीप शर्मा फिर मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.